अगर हैं आप डेट ऑफ बर्थ 2, 11, 20 और 29 वाले और जानना चाहते हैं कि ये साल 2024 आपके लिए कैसा जाने वाला है, तो आज ये वीडियो आपके लिए है। Hi, this is Kiran Anand and welcome to my YouTube channel Keran NumeroVastu. अगर आज आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उससे ही आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलेंगी। अपने 2024 Prediction सीरीज में आज टर्न है नंबर 2 वालों की। इससे पहले 1, 10, 19, 28 वालों के लिए साल कैसे जाने वाला है, डेट ऑफ बर्थ वालों के लिए वीडियो रेडी है, मेरे यूट्यूब चैनल पे जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। आप इस वीडियो को खुद तो देखें ही, लेकिन अपने रिलेटिव्स में, फ्रेंड्स में, सर्कल में जो इस डेट ऑफ बर्थ वाले हैं, किसी भी महीने की 2, 11, 20 और 29 तारीख को जन्मे लोगों के लिए आज ये वीडियो है, उनके साथ आप शेयर जरूर करें। ये साल कैसा जाने वाला है इसके बारे में सभी बहुत क्यूरियस रहते हैं कि हमारी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग, हमारी राशि के अकॉर्डिंग ये साल हमारे लिए कैसा जाएगा। मैंने मेष से लेकर मीन राशि वालों के लिए 2024 कैसा जाने वाला है ये भी वीडियोस अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड की हुई हैं। अगर आप किसी भी राशि के बारे में जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। आज बात कर रही हूं डेट ऑफ बर्थ नंबर वालों की। आप हैं नंबर 2 वाले, 2 वाले। आपने अगर मेरी वीडियोस पहले देखी होंगी तो आपको समझने में ज्यादा देर नहीं लगेगी कि 2 नंबर क्या है, मून का नंबर है, चंद्रमा का नंबर है। और ये साल 2024, 2 plus 0 plus 2 plus 4 is equal to 8, 8 यानी कि सैटर्न का नंबर, शनि का नंबर। अब 2 के साथ शनि की कंपैटिबिलिटी कैसी है ये तो हम देखेंगे ही, लेकिन उसके साथ साथ इस 2024 में 2 कितनी बार आया है और लास्ट के 2 डिजिट से 2 4 से जो नंबर निकल के आता है 6, उसका क्या रोल है, इस सब चीजों के बारे में आपसे बात करूंगी। वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि एंड में आपको बताती हूँ छोटे-छोटे टिप्स और रेमेडीज कि अगर कुछ अप डाउन भी है, कुछ फ्लक्चुएट भी हो रहा है ये साल, तो आपको क्या टिप्स और रेमेडीज फॉलो करनी है। अब जैसे आप हैं मून वाले, बहुत ही सॉफ्ट, सेंसिटिव, इमोशनल, और ये साल है शनि का, सैटर्न का। शनि क्या है? कर्म प्रधान देवता है। जैसे आप काम करेंगे उसके अकॉर्डिंगली आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब मून क्या है? 15 दिन घटता है, 15 दिन बढ़ता है। ऐसे ही इन लोगों को के जो मूड है वो मूड स्विंग्स चलते हैं, पल में खुश होते हैं, पल में दुखी हो जाते हैं। आप अगर इस नंबर वाले हैं तो खुद को बहुत बेहतर जानते होंगे, लेकिन अगर किसी ऐसे नंबर वाले को जानते हैं तो आपको पता होगा कि एक मिनट में उसका मूड चेंज होता है, कभी खुश होता है, कभी दुखी होता है। तो साथ में चंद्रमा मनसो जात, मन भी है, सॉफ्ट भी है, माँ भी है, ममता से भरा हुआ भी है, किसी का दुख देख भी नहीं पाता और जल्दी ही हिम्मत हार जाता है। ऐसा है कुछ 2 नंबर।
अब इस साल की बात करें तो आठ का अंक है शनि का, सैटर्न का। जैसे मैंने अभी बताया कि कर्मों के हिसाब से फल देगा, तो इस साल आपको अगर आपके अकॉर्डिंगली कुछ नहीं मिलेगा तो स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन इस साल आपका बढ़ेगा, क्योंकि आठ नंबर डिले भी देता है, स्ट्रगल भी देता है। तो जहाँ आपको डिले हो गया, स्ट्रगल थोड़ा सा आपको करना पड़ा, वहाँ आप हिम्मत हार सकते हैं, जो कि आपको नहीं हारनी। अब जैसे मैंने बताया कि स्ट्रेस, एंग्जाइटी आपका बढ़ सकता है, तो आपको उसको दूर करने के लिए क्या करना है? शनि महाराज, शनि मंदिर में आप एक रूटीन बना लीजिए जाने का। शनि महाराज खुश किससे होते हैं? अगर आप किसी भी नीडी की हेल्प करते हैं, जो जेन्युइन हो, जिनको नीड हो एक्चुअल में, handicapped, labour class, old age home, blind home, यहाँ पर आप शनि मंदिर, आप आप एक नियम बना लीजिए इस पूरा साल कि आपको यहाँ पर जाकर कुछ ना कुछ सेवा करनी है, कुछ ना कुछ डोनेट करना है और दिल से करना है। जिसको आप कुछ दे रहे हैं उसका आपको शुक्रगुजार होना है। इस साल अगर आप जॉब में हैं या बिजनेस में हैं और काफी टाइम से अगर आप सोच रहे थे कि मेरे काम स्टक हैं, रुके हुए हैं, तो इस साल आपके कामों को एक स्पीड भी मिलेगी। अगर कोई फ्लैट, कोई आप मकान, कोई प्लॉट अगर आप लेना चाह रहे थे और वो काम थोड़ा अटका हुआ था, तो इस साल आपका वो काम बनेगा। रिलेशंस की बात करूँ तो लव मैटर्स में जितनी भी प्रॉब्लम्स अभी तक आपको चलती आ रही थी वो आपकी सॉल्व होंगी। लेकिन इस साल जैसे मैंने अभी पहले बताया कि एंग्जाइटी, डिप्रेशन और जो एक स्ट्रेस है वो आपका बढ़ेगा, तो आपको ये लगेगा कि सामने वाला गलत है। ये बात मैं रिलेशंस की भी कर रही हूँ, अगर आप जॉब में हैं या बिजनेस में हैं तो वहाँ पर भी आप इस चीज को समझिए कि आपको लगेगा कि सामने वाला गलत है और मैं सही हूँ, जबकि ऐसा नहीं होगा। आपको अपनी गलती नजर नहीं आएगी, आपको लगेगा सामने वाला ही शायद आपको समझ नहीं पा रहा है या आप सही हैं, सामने वाला गलत है। तो इस वजह से आपका स्ट्रेस, एंग्जाइटी इस साल बढ़ सकती है, तो आपको वो चीज नहीं करनी। वो कहते हैं ना कि हम जब पहले से वार्न हो जाते हैं किसी चीज के लिए तो हम चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं। तो आज अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप समझ पाएँगे इस बात को, और अगर आपके साथ ये चीजें आगे होने लगेंगी तो आपको फटाफट से याद आएगा कि नहीं, मुझे ऐसे नहीं करना। तो जो चीजें आपको स्ट्रेस, एंग्जाइटी बढ़ाएँगी उनको आपने फॉलो नहीं करना, आपने उनसे दूरी बनानी है। आप दूसरों के इस बार जितने भी झमेले हैं उसमें आपको नहीं फंसना। अगर दूसरे आपको इन्वॉल्व भी करते हैं तो आपने नहीं इन्वॉल्व होना, क्योंकि सारा गलती का ठीकरा आप, आपने कुछ भी नहीं किया लेकिन आपके सिर पर फूटेगा। तो अपने काम से काम रखिए, अपनी चीजों से मतलब रखिए, किसी की चीजों के बीच में आपने इंटरफेयर इस साल नहीं करना। आप अगर टीचिंग लाइन में हैं, आप अगर रिसर्च फील्ड में हैं, आप अगर लिक्विडिटी से जुड़े हुए कामों में हैं, अगर आप ग्लैमर वर्ल्ड में हैं, मीडिया, सिंगर, एक्टर, आप राइटर हैं, पोएट हैं, तो फैशन मीडिया में हैं, तो ये साल आपके लिए बहुत अच्छा है। इसके अलावा अगर आप इस साल ऑकल्ट में भी, अगर आप काफी टाइम से सोच रहे थे ना, आपके माइंड में कुछ चल रहा था कि मुझे ये सीखना है, मुझे न्यूमेरोलॉजी सीखनी है, एस्ट्रोलॉजी सीखनी है, टैरो सीखना है, एंजल सीखना है, तो इस साल आप सीख सकते हैं। ये साल बहुत फेवर में है आपके, इससे आपको, आपको सक्सेस भी मिलेगी, आप जल्दी से चीजों को सीख भी पाएंगे, ग्रैब भी कर पाएंगे, आप अपॉर्चुनिटीज को भी इस साल ग्रैब करेंगे। स्ट्रेस की, स्ट्रेस की वजह से इस साल थोड़ा सा आपको एंग्जाइटी, हेल्थ इश्यूज में, अगर आपको स्ट्रेस में हेडेक, माइग्रेन, जल्दबाजी में, एंग्जाइटी में आपको हार्ट बीट, पंप्टेशन आपकी थोड़ा सा आप ज्यादा एंग्जाइटी होगी ना तो कैसा सा फील करते हैं, जिसकी वजह से आपके स्टमक पे भी असर पड़ सकता है, क्योंकि जब हमारा माइंड रिलैक्स नहीं होता तो सीधा असर पड़ता है हमारे पेट के ऊपर। तो इससे जुड़ी हुई जितनी भी तकलीफें हैं ये आपको इस साल इनसे सामना करना पड़ सकता है, तो आपने वो चीजों को आगे बढ़ावा नहीं देना। हेल्थ की बात हो गई, आपको मेडिटेशन करनी है, योगा करनी है, एक्सरसाइज डेली रखिए, थोड़ा सा वॉक करिए। बॉडी को ये नहीं है कि सर्दी है तो कुछ नहीं वर्कआउट करना, थोड़ा थोड़ा वर्कआउट आपने जरूर करना है। मेडिटेशन, योगा, मेडिटेशन के लिए खास मैं बोलूंगी क्योंकि ये आपको रिलीफ भी देगा स्ट्रेस और एंग्जाइटी से, वो आपको करना है। तो सैटर्न का ये साल है, आपको अपने डीड्स, अपने कर्म अच्छे रखने हैं, आपको जितनी भी हो सकती है हेल्प वैसे आप करते भी हैं, आपको वो करनी है। इस साल आप अगर मून हाउलाइट, एक दो मुखी रुद्राक्ष, एमेथिस्ट विद सेवन चक्रा और एक मूनस्टोन, आपको ये सब प्योर एनर्जाइज्ड अभिमंत्रित, आप अगर ये चीजें वेयर करते हैं तो आपको बहुत रिलीफ देंगी। ये थी वीडियो नंबर टू के ऊपर। I hope आपको ये सब चीजें बहुत अच्छे से समझ आई होंगी। आने वाली जितनी भी आगे डेट्स हैं थ्री टू नाइन, उसके लिए आप मुझसे जुड़े रहिए और बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिएगा, नोटिफिकेशंस मिलेंगी आपको। And I wish you all a very happy and prosperous 2024।